कि इंडिया अफगानिस्तान में हमेनिटेरियन एट के तौर पर 50,000 टन वीट भेशना चाहता है लेकिन वो ये वीट वो ये 50,000 टन वीट गंदुम पाकिस्तान के रास्ते से भेशना चाहता है इंडिया ये चाहता है कि उसको पाकिस्तान अपना रास्ता फ्राहम करें अपना रूट ट्रेड रूट जो है वो प्रोवाइड करे और यहां के जरीए उसकी ट्रक्स यह जो 50,000 टन वीट है इसको लेकर काबूल की तरफ रवाना हो इस सिलसले में पाकिस्तान ने अभी तक इंडिया को कोई जवाब नहीं दिया जंडा उठाके अफगानिस्तान की ज लेकिन इसमें एहम बात यह है कि इंडिया और पाकिस्तान किस तरीके से अपना किरदार अपना रोल प्ले कर रहे हैं और हुआ कुछ यू है कि इंडिया अफगानिस्तान में हमानिटेरियन एट के तौर पर 50,000 टन वीट भेशना चाहता है लेकिन वह यह वीट वह यह 50,000 गंदुम पाकिस्तान के रास्ते से भेशना चाहता है इंडिया यह चाहता है कि उसको पाकिस्तान अपना रास्ता फराहम करें अपना रूट ट्रेड रूट जो है वो प्रोवाइड करें और यहां के जरीए उसकी ट्रॉक्स यह जो 50,000 टन वीट है इसको लेकर काबूल की हूँ अब आप जानते हैं कि यह जो रास्ता है यृ जो रूट है यह लहूर के शेर, शेहर लहूर वागा बार्डर जो के दोनों बार्डर्स मिलती हैं यहां से इंडिया को कॉछ ट्रॉक आएंगे और पाकिस्तान वें दाखिल होंगे लहूर में और फिर लहूर से जो एक रूट है उसके जरीए वो आगे जाएंगे अब मैं आपको ये भी बता दू कि इस सलसले में पाकिस्तान ने अभी तक इंडिया को कोई जवाब नहीं दिया कि वो इसके लिए उनको इजाज़त देंगे या नहीं देंगे लेकिन अभी क्योंकि इसको कुछ वीक्स हो गए इंडिया ने जब ये लेटर लिखा था पाकिस्तान को लेकिन अभी जब ट्रॉइका कॉन्फरंस हुई है तो उसमें अफगानिस्तान का जो डेलिगेशन यहां करना जाता है तो उसकी उसको इजाज़त दी जाए और इसको आप येस कर दें और उसके उपर प्राइम निस्टर इम्रान खान की तरफ से कहा गया कि वी विल कंसिडर इस रिक्वेस्ट लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया अच्छा अब हम अगर यह सोचें कि जवाब क्यों नहीं दिया गया तो इसमें बहुत सी रीजन्स हो सकती हैं मतलब यह कि मुख्तिलिफ लोग जो है इसके उपर बहुत कुछ सोच सकते हैं पहली बात तो यह कि मैं आपको यह बताओं कि अफगानिस्तान की इस वक्त जो फूड की सिजुएशन है वह यह है कि जो इंटरनेशनल औरगनाइजेशन हैं इस हवाले से जो काम करती हैं उनका ही कहना है कि कोई सिर्फ 5% लोग अफगानिस्तान में ऐसे हैं जिनके पास इनफ फूड तो इट और उसके इलावा तकरीब नाइन मिलियन लोग अफगानिस्तान में ऐसे मौजूद हैं कि जो जि जो प्लेज किया उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से 280 मिलियन डॉलर्स अफगानिस्तान को हमेनिटेरियन एट के तौर पर दिये जाएंगे इसके अलावा हम जानते हैं कि पहले भी पाकिस्तान की तरफ से ट्रक्स की सूरत में और बाकी वहां पर हमेनिटेरियन एट भ यह इंडिया फाइफ थाउजन ट्रक्स में डालके फिर वहां पे बेजेगा यानि यह जो एड है यह तकरीबन इसके लिए पांच हजार ट्रकों की जरूरत होगी तो इंडिया के पांच हजार ट्रक यह एड लेकर यह गंदुम लेकर पाकिस्तान के रास्ते से गुजरेंगे और आपको मैं यह भी बताऊं कि यह कोई एक दिन का काम नहीं है यह अगर आप समझ रहें कि चंद घंटों में हो जाएगा तो इसके लिए जाहर है कि टाइम की जरूरत हे और टाइम के इलावा सीरफ्लेंस की जरूरत होगी इसके लिए स्क्युरिटी की जरूरत होगी कि कोई security लैप्स ना हो, कोई ऐसी problem वहां पर पेश ना है और क्या पाकिस्तान इस सिल्सले में क्या मुश्किलाइच समझते हैं कि हम अगर वो ट्रक वहां पर जाने देंगे जिस तरह के हम जानते हैं कि दोनों मुल्ग जोएं पाकिस्तान ये समझता है कि बहुत कोई मुश्किल हो सकती है कोई security lapse हो सकता है पाकिस्तान के लिए या इंडिया के जो लोग जो ट्रक लेकर जा रहे हैं उनके लिए वो क्या समझता है ये चीजें जो हैं सामने आने की जुरूरत है और जाहर है कि ये कोई expert जो है इस हवाले से security का ये जो trade route जो इस्तमाल करते हो सिलसले में क्या-क्या इसके लिए क्या facilities प्रवाइट करना होती है लेकिन ये भी याद रखिएगा कि जब इंडिया के ट्रक गंदुम लेकर पाकिस्तान के रास्ते से गुजरेंगे आते हैं इस topic के एक और एंगल की तरह और वो ये है कि इंडिया तो पहले भी अफगानिस्तान में एड भेजता रहा है इसकी वज़ाए ये कि 2017 में भी इंडिया ने वीट वहाँ पर भेजी थी गंदुम भेजी थी अफगानिस्तान और उस वक्त मेरा है 15,000 टन वीट वहाँ पर भेजी गई थी लेकिन उस वक्त इंडिया ने जो रूट यूस किया था वो था चाबहार का इरान के जरीए वो रूट यूस किया था क्योंके चाबहार पोर्ट जो है उस पर इंडिया की बहुत इंवेस्मेंट भी है कहा जाता है कि इंडिया ने तकरीबन 50 करोर डॉलर की इंवेस्मेंट चाबहार पोर्ट पर की और क्यूंके जाहरे के इंडिया समझता है कि वह वाला रूट और जो चाबहार पोर्ट है वो उसके लिए बहुत अहमियत के हामिल है बेशक यह कहा जाता है कि उसमें जो है वो काफी नुकसान हुआ इसकी वज़ाई यह है कि एक तो यह कि वो जो रूट है जो इंडिया एरान के जरीए चाबहार पोर्ट जो है उसका रूट जो इस्तमाल करता है तो इस वज़ा से इंडिया इस मरतबा वहां से नहीं वो यह वली कोशिश कर रहा कि उदर से जाया जाए और अपना सामान उदर से बेजे चाबहार पोर्ट के जरीए जिस तरह के मैंने कहा कि एक बहुत लंबा रूट है और बहुत एक्सपेंसिल भी पढ़ता है यही वज़ा है वो एक अलग टॉपिक है उस पे हम फिर कभी जरूर बात करेंगे लेकिन अभी हमारा यह है कि पाकिस्तान ने अभी तक उसका जवाब नहीं दिया यही कोई कॉम्प्रमाइज हो इनी सकता कश्मीर में वहाँ पर लोगों को मारा जा रहा है खून बहाया जा रहा है कश्मीरियों का और यहां पर पाकिस्तान जो है उनको रूट देने की बात कर रहा है उनका सामान यहां से जाएगा आप जानते हैं कि मुख्तलिफ जहनों रखने वाले मुख्तलिफ लोग होते है तो बहुत से लोगों का यह नजरिया भी है तो मसला यह है कि फर्स कीजिए अगर पाकिस्तान यह सोचता है कि हमारे हम तो उनसे तालुकाद नहीं रखना चाहते है वैसे तो वो अलग बात है कि खबरी आती है कि मुदी को फोन मिला जाता है तो मुदी फोन ही नहीं उठाता चले हम उस टॉपिक को भी छोड़े देते है लेकिन जो एक आम नेरेटिव है वो यही ना कि नहीं हम तो कोई तालुकाद नहीं रखना चाहते है लेकिन इसके उपर एक और सवाल भी बनता है और वो यह है कि पाकिस्तान इंकार कैसे कर सकता है इसकी वज़ाई यह है कि पाकिस्तान ने इंटरनेशनल कम्यूनिटी के सामने प्लेज किया पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्यूनिटी को यह कहता है कि प्लीज आगे बढ़कर आप अफगानिस्तान की मदद कीजे अफगानिस्तान बहुत मुश्किल सिच्वेशन में दुनिया का वाहिद मुल्क पाकिस्तान है जो के सबसे जादा अफगानिस्तान के लिए हल्प आउट उनको कर रहा है उनके लिए बाकाइदा जो है ये प्ली पेश की जाती है बाकाइदा दुनिया के सामने जो है ये कहा जाता है कि आप अगर उनको रेकिगनाइस नहीं करेंगे तो फिर वहाँ पर ये क्राइसिस आएगा तो ये जो जंडा उठाके अफगानिस्तान की जो मुश्किलात है उनको सामने रखने वाला पाकिस्तानी तो है तो अगर अब पाकिस्तान ये सब करने के बाद इंटरनेशनल कमिन्टी के सामने क्या मू लेकर जाएगा क्या कहेगा कि आप ये जो रूट है ये इस्तमाल क्यों नहीं करने दे रहे इसकी वज़ाए है कि अगर ये कहते हैं कि नहीं हम नहीं करने दे सकते हैं इंकार कर देते हैं तो फिर दुनिया ये कहेगी कि एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं का, बहुत सी security की ऐसी situations हो सकती है. बहराद, तो हो सकता है from Pakistan ये कहे. ये सोचे हैं कि जो मर्जी कहता रहा है. हमारा हम समझते हैं कि हमारे लिए ये नुकसान दे और हम उनको नहीं जाने देंगे हैं, तो 人को नहीं जाने दे सकते हैं, या हम उनको इजाज़ नहीं दे सकते हैं तो ऐसी सूरत में अफगानिस्तान के लोग और जो अफगानिस्तान में हकोमत है वो ये कहेगी उसका भी सवाल ये उठेगा कि आप तो हमारी मदद करना चाहते हैं आप तो कहते हैं कि आप सबसे ज़्यादा दुनिया को हमारी मदद करने के लिए कह रहे हैं और हम देख भी रहे हैं और आप हमारे ब्रादर इसलामी मुलक हमारा है तो इस सलसले में अगर हमें हमानिटेरियन एड इंडिया की तरफ से आ रही है तो आप उसको आने नहीं दे तो क्या फिर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के तालुकार जो हैं वो सही रहेंगे